नमस्कार, स्वागत है आपका धोबी घाट पर। मैं हूँ अशोक वानखेड़े, फिर लाया हूँ खबर के पीछे की खबर। खबर यह है, हमारे देश में मीटू अभियान ने जोर पकड़ने के बाद महिला उत्पीड़न की और शारीरिक शोषण की जितने भी मामले हैं उसके निराकरण हेतु केंद्र सरकार एक मंत्री समूह का गठन करने के बारे में सोच रही है। इसके पहले केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री मेनका गांधी ने यह प्रस्ताव सरकार के पास रखा था कि रिटायर्ड जजों की एक कमेटी गठित की जाए जो इन शिकायतों का निराकरण करे, लेकिन केंद्र सरकार ने उस प्रस्ताव को ठुकराते हुए यह एक नया प्रस्ताव सामने लाया कि एक मंत्री समूह का गठन किया जाए जिसमें एक वरिष्ठ महिला मंत्री अध्यक्ष हो। वह इन तमाम शिकायतों की जांच करेगी और उसके बाद इस पर क्या कार्रवाई हो और सरकार ऐसे उत्पीड़न को रोकने के लिए क्या कदम उठा सकती है, इसके बारे में सरकार को एक सजेशन देगी। उसके बाद केंद्र सरकार कुछ नए ठोस उपाय सामने लाएगी। खबर के पीछे की खबर यह है, हमारे देश में महिला उत्पीड़न को लेके पहले ही बहुत कड़े कानून बनाए हुए हैं, लेकिन इस देश का दुर्भाग्य है कि बने हुए कानूनों का इम्प्लीमेंटेशन इस देश में ये सरकारें करवा नहीं पाती, इसीलिए महिला उत्पीड़न के ये मामले सामने आते हैं। मीटू अभियान के तहत कोई नई बात सामने नहीं आई। जहां महिलाएं काम करती है उस कार्य क्षेत्र में महिलाओं के साथ यदि शारीरिक शोषण होता है या उनका उत्पीड़न होता है तो वो कंप्लेंट कर सकती है। ये प्रोविजन पहले ही कानूनों में है, लेकिन कानूनों का इम्प्लीमेंटेशन इतना कमजोर है कि न्याय मिलता नहीं, इसलिए महिलाएं आगे आती नहीं। मीटू अभियान के तहत इन महिलाओं को एक आवाज देने का प्रयास हुआ। चाहे तो सरकार वर्तमान कानून के तहत ही उन तमाम अपराधियों को सजा दिलवा सकती है, लेकिन जब मंत्री समूह के गठन की बात होती है तो ये मामला और खींचता नजर आता है। और हम इस केंद्र सरकार से अपेक्षा भी क्या कर सकते हैं, जिस सरकार के मंत्री पर महिला उत्पीड़न के और शारीरिक शोषण के आरोप लगते हैं, उसके बाद कई दिनों तक वो मंत्री अपने पद पे बना रहता है, बाद में वो इस्तीफा देता है, वो भी इसलिए कि सरकार की छवि खराब ना हो। सरकार अपने छवि को बचाने के लिए उससे इस्तीफा लेती है, ना कि उन महिलाओं को न्याय दिलाने के लिए। यह है खबर के पीछे की खबर। देखते रहिए धोबी घाट।